हेलो दोस्तों, Goods study class में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बगल में बेल आइकन है उसको भी दबाना न भूलें। इस वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट से संबंधित आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना सुझाव दे सकते हैं ताकि इस वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट को और बेहतर किया जा सके। चूँकि मेरे पास समय थोड़ा कम उपलब्ध है, इसीलिए मैं वाइट बोर्ड पर नहीं पढ़ा रहा हूँ, नहीं तो आपके सामने वाइट बोर्ड पे पढ़ाता और वीडियोस की क्वालिटी भी अच्छी आती। तो मुझे खेद है इस बात का, लेकिन जल्द ही मैं वीडियो पे ब्लैक बोर्ड पे वीडियो बना करके लेके आऊँगा। तो हम लोग पढ़ क्या चुके थे, हम लोग जैव प्रक्रम पढ़ चुके थे और जैव प्रक्रम के बाद हम लोग पढ़ ले रहे हैं मानव के हार्मोन्स जो हैं वो हार्मोन्स कौन-कौन से हैं। चूँकि एक वीडियो बन चुका है इससे पहले, तो उसमें बताया गया था श्वसन तंत्र के बारे में, श्वसन के बाद उत्सर्जन तंत्र के बारे में हम लोग पढ़ लिए थे। उसमें श्वसन और उत्सर्जन तंत्र के बारे में बता दिया गया था। रक्त के बारे में वीडियोज़ अभी बनाने हैं तो वो भी आप लोगों को जल्द ही उपलब्ध हो जाएंगे। तो हम लोग पढ़ लेते हैं जल्दी से जल्दी Manav hormones के बारे में, क्योंकि ये आपको दो से तीन नंबर दिलाने वाला है चैप्टर। और ये चैप्टर छोटा सा है, लेकिन सोचिए कि वो जो नहीं बोला जाता है कि सतसैया के दोहरे जो नाविक के तीर, बस वही हाल है इसमें। क्योंकि ये पे ये जो चैप्टर है वह छोटा सा है, लेकिन आपको नंबर अच्छा खासा दिलाएगा। देखिए Manav hormones क्या होता है, Manav hormones क्या होते हैं इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखिए Manav hormones जो होते हैं वो शरीर की अन्योन्य जो क्रियाएं हैं उसको संपादित करने का कार्य करते हैं। शरीर की जो अन्योन्य क्रियाएं हैं उसको संपादित करने का कार्य कौन करते हैं, यही हार्मोन्स करते हैं। देखिए अंतःस्रावी हार्मोन्स क्या होते हैं, ऐसी ग्रंथियां, यानी कि शरीर की ऐसी ग्रंथियां जो नलिका विहीन होती है, यानी कि जो नली के रूप में नहीं होती है, यानी कि नलिका क्या होती है, विहीन होती है। मानव शरीर की ऐसी ग्रंथियां जो नलिका विहीन होती हैं, नलिका विहीन होने के साथ और हार्मोन्स का क्या करती हैं, स्राव करती हैं। मानव शरीर की ऐसी ग्रंथियां जो नलिका विहीन तो होती हैं, साथ में हार्मोन्स का क्या करती हैं, स्राव करती हैं, तो ऐसी ग्रंथियों को अंतःस्रावी ग्रंथियां कहा जाता है। अब देखिए अंतःस्रावी ग्रंथियां किसे कहते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियां क्या होती हैं, ऐसी ग्रंथियां जो नलिका विहीन तो होती हैं, साथ में हार्मोन्स का क्या करती हैं, स्राव करती हैं। तो इन्हीं नलिकाओं को हम क्या कहते हैं, इन्हीं नलिकाओं को अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं। इन्हीं जो ग्रंथियां हैं जो हार्मोन्स का स्राव करती हैं इन्हें हम अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं। और कौन-कौन सी ये ग्रंथियां होती हैं इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए कौन कौन सी ग्रंथियाँ होती है? एक नंबर हाइपोथैलेमस ग्रंथि, हाइपोथैलेमस जो होती है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरा पीयूष ग्रंथि, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें जितनी सारी छह ग्रंथियाँ लिखी गई है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें से परीक्षा में आपको एक से दो ग्रंथियाँ देखने को मिल सकती हैं। तो पहला हाइपोथैलेमस ग्रंथि है, दूसरा पीयूष ग्रंथि है, तीसरा थायराइड ग्रंथि है, चौथा अधिवृक्क ग्रंथि है, पांचवा अग्न्याशयी ग्रंथि है, छः नंबर वृषण ग्रंथि है और सात नंबर है अंडाशय। तो ये क्या होती हैं इसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो देखिए एक नंबर लिखा गया है कि हाइपोथैलेमस ग्रंथि, हाइपोथैलेमस यहाँ पे लिखा गया है, हाइपोथैलेमस ग्रंथि क्या होती है। देखिए लिखा गया है कि पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन्स पर नियंत्रण कौन रखता है? यही हाइपोथैलेमस ग्रंथि है जो पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन्स पर क्या करता है? नियंत्रण नियंत्रण स्थापित करता है। पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन्स पर नियंत्रण कौन स्थापित करता है? हाइपोथैलेमस ग्रंथि। तो आखिर पीयूष ग्रंथि से हार्मोन्स निकलता कौन है? देखिए पीयूष ग्रंथि के बारे में हम लोग देख लेते हैं। मटर के आकार की, मटर के आकार की संरचना वाली, मटर के आकार की संरचना की जो ग्रंथि होती है उसे हम क्या कहते हैं? पीयूष ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि कहते हैं। यानी कि ये जो ग्रंथि होती है मटर के आकार की संरचना वाली होती है, इसे हम मास्टर ग्रंथि भी क्या कहते हैं? कहते हैं। यह मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जाता है कि मास्टर ग्रंथि की संज्ञा किसे दी गई है, तो मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। तो अब देखते हैं कि हार्मोन्स जो होते हैं, हार्मोन्स कारक किसके होते हैं? हार्मोन्स वृद्धि हार्मोन्स का स्राव करते हैं। कौन? पीयूष ग्रंथि से जो हार्मोन स्रावित होता है वह वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है। इसका कार्य क्या होता है? शरीर की लंबाई का नियंत्रण, शरीर की लंबाई का नियंत्रण स्थापित करना, यानी कि शरीर को लंबा होना एवं बौना होना यह किस पर निर्धारित करता है? मास्टर ग्रंथि पर, यानी कि पीयूष ग्रंथि पर, क्योंकि इससे जो हार्मोन स्रावित होता है वह वृद्धि हार्मोन्स स्रावित होता है। अब देखिए इसके बाद यही जो मास्टर ग्रंथि से हार्मोन स्रावित होता है पीयूष ग्रंथि से, तो यदि वो हार्मोन्स अत्यधिक मात्रा में स्रावित हो जाए, अत्यधिक मात्रा में हार्मोन स्रावित हो जाए तो शरीर जो होगा वो भीमकाय होगा। भीमकाय मतलब अत्यधिक लंबा हो जाएगा, अधिक लंबाई वाला शरीर कैसा होगा? भीमकाय हो जाएगा, सुडौल हो जाएगा, लंबा सुडौल। और यही हार्मोन्स यदि शरीर में कम स्रावित हो तो शरीर क्या हो जाएगा? बौना हो जाएगा, या बौनेपन का व्यक्ति क्या हो जाएगा? शिकार हो जाएगा। तो आपको पीयूष ग्रंथि याद रखने की जरूरत है, क्योंकि पीयूष ग्रंथि जो होती है वह वृद्धि हार्मोन्स का स्राव करता है, तो इसको भी आपको याद रखने की जरूरत है। अब देखिए थायराइड ग्रंथि क्या कार्य करती है। थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि जो होती है हार्मोन्स का स्रावण करती है और कौन सा हार्मोन स्रावित करती है? थायराक्सिन हार्मोन। थायराइड ग्रंथि थायराक्सिन हार्मोन्स का स्रावण करती है। इस हार्मोन्स के निर्माण के लिए, यानी कि थायराक्सिन हार्मोन्स के निर्माण के लिए, इस हार्मोन्स के निर्माण के लिए आयोडीन अत्यंत आवश्यक है। इसका मतलब ये जो थायराइड ग्रंथि है वह थायराक्सिन हार्मोन्स का स्रावण करती है और थायराक्सिन हार्मोन्स बनने के लिए क्या चाहिए हमें? आयोडीन अत्यंत आवश्यक होगा, यानी कि आयोडीन युक्त नमक, यानी कि आयोडीन जो होगा वह थायराक्सिन हार्मोन्स बनने के लिए अत्यंत उपयोगी होगा। तो थायराक्सिन हार्मोन्स का कार्य क्या होता है? थायराक्सिन हार्मोन्स जो होता है शरीर के उपापचयी क्रियाओं पर नियंत्रण स्थापित करता है। उपापचयी क्रियाओं पर नियंत्रण मतलब जैसे शौच क्रिया हो गया, यानी कि उत्सर्जन से संबंधित, चाहे पाचन से संबंधित, चाहे परिसंचरण से संबंधित, जितनी सारी क्रियाएं हैं उन पर नियंत्रण कौन स्थापित करता है? यही थायराक्सिन हार्मोन्स स्थापित करता है। और थायराक्सिन हार्मोन्स निकलता किससे है? थायराइड ग्रंथि से। थायराइड ग्रंथि से जो हार्मोन्स निकलता है उसे हम थायराक्सिन हार्मोन कहते हैं। अब देखिए अधिवृक्क या एड्रिनल ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि के बारे में, बारे में हम लोग जान लेते हैं। अभी तक हम लोग किस किस ग्रंथि के बारे में जाने हैं? देखिए अभी तक हम लोग हाइपोथैलेमस ग्रंथि के बारे में जाने हैं, हाइपोथैलेमस के बारे में, पीयूष ग्रंथि के बारे में पढ़ चुके हैं, थायराइड ग्रंथि के बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम लोग पढ़ लेते हैं कि अधिवृक्क ग्रंथि क्या होती है। अधिवृक्क ग्रंथि के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। देखिए अधिवृक्क ग्रंथि क्या होती है। किडनी के ऊपर, किडनी के ऊपर जो स्थित रहती है ग्रंथि उसको बोलते हैं अधिवृक्क ग्रंथि। किडनी के ऊपर जो स्थित ग्रंथि रहती है उसको हम क्या बोलते हैं? अधिवृक्क ग्रंथि। और अधिवृक्क ग्रंथि जो होती है वह एड्रीनेलिन यानी कि एड्रीनलिन हार्मोन्स का स्रावित करती है। एड्रीनलिन हार्मोन्स का स्रावित कौन करती है? एड्रीनलिन ग्रंथि। एड्रीनलिन जो ग्रंथि होती है वह एड्रीनलिन हार्मोन्स का स्रावण करती है। एड्रीनलिन ग्रंथि को अधिवृक्क ग्रंथि भी कहा जाता है। तो आपको याद रखने की जरूरत है कि एड्रीनलिन ग्रंथि क्या करती है? एड्रीनलिन हार्मोन्स का स्रावण करती है। अब इस हार्मोन्स को क्या कहा गया है? इस हार्मोन्स को संकट मोचक हार्मोन कहा गया है। और यह कब हमारे शरीर में निकलता है? यदि हम किसी चीज़ को देख करके भयभीत हो जाते हैं या डर जाते हैं या संकट की परिस्थितियों में यह हार्मोन्स हमारे अंदर स्रावित होता है। तो इसीलिए एड्रेनलिन जो हार्मोन है इसको संकट मोचन हार्मोन भी कहा गया है। तो संकट मोचन हार्मोन्स के बारे में हम लोग पढ़ लिए। तो अब देखते हैं कि आगे कौन सा हार्मोन्स है जिसको हमें पढ़ने की ज़रूरत है। अब देखिए अग्न्याशयी हार्मोन्स क्या होते हैं? अग्न्याशयी हार्मोन्स जो होते हैं इन्हें पेनक्रियाज हार्मोन्स कहा जाता है। और यह कहाँ से निकलते हैं? अग्न्याशय से निकलते हैं। अग्न्याशयी हार्मोन्स जो अग्न्याशय से निकलने वाले हार्मोन्स होते हैं उन्हें हम अग्न्याशयी हार्मोन्स कहते हैं, चाहे पेनक्रियाज हार्मोन्स कहते हैं। अब देखिए ये हार्मोन्स क्या होते हैं, यानी कि अग्न्याशय से निकलने वाला जो हार्मोन होता है उसे बोलते हैं इंसुलिन हार्मोन्स। अग्न्याशय से निकलने वाला जो हार्मोन्स होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? Insulin hormones. Insulin hormones कहाँ से निकलता है? अग्न्याशय से निकलता है। इंसुलिन की कमी से क्या होता है? मधुमेह या डायबिटीज होती है। इंसुलिन हार्मोन्स यदि हमारे शरीर में नहीं रहेगा यानी कि कम हो जाएगा तो हमें क्या हो जाएगी? मधुमेह या डायबिटीज हो जाएगी। मधुमेह क्या होता है? जैसे हम बोलते हैं शुगर, जिसे हम क्या बोलते हैं? शुगर। यानी कि इंसुलिन की यदि हमारे शरीर में कमी होती है तो हमें क्या हो जाएगा? मधुमेह या डायबिटीज हो जाएगा। रक्त में एवं मूत्र में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है। कब? जब मधुमेह की क्या हो जाती है? मधुमेह बीमारी हो जाती है, यानी कि डायबिटीज की जब शिकार हो जाते हैं आप, यानी कि शुगर के शिकार हो जाते हैं, तो मूत्र में एवं रक्त में किसकी मात्रा बढ़ जाती है? किसकी मात्रा बढ़ जाती है? शर्करा यानी कि चीनी की मात्रा क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। इसीलिए इसीलिए डॉक्टर क्या करता है? इंसुलिन की कमी जब होती है यानी कि आपको मधुमेह होता है तो चीनी खाने से परहेज कर देता है डॉक्टर आपको। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि अग्नाशय यानी पेनक्रियाज ग्रंथि भी आपको समझ में आई होगी और इनसे निकलने वाला जो इंसुलिन हार्मोन्स है वो भी आप लोगों को समझ में आया होगा। अब देखिए वृषण जो होता है टेस्टिस, इसका कार्य क्या होता है? टेस्टिस जो ग्रंथि होती है यह पुरुषों में उपस्थित होती है। टेस्टिस क्या होता है? पुरुषों में उपस्थित एक ग्रंथि होती है। और यह हार्मोन कौन सा स्रावित करती है? पुरुषों में वृषण से जो हार्मोन्स निकलता है उसको बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन। उसको क्या बोला जाता है? टेस्टेस्टो टेस्टोस्टेरोन। तो वृषण से कौन सी हार्मोन्स निकलती है उसको बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन। और इसका कार्य क्या होता है? इसका कार्य होता है शुक्राणु निर्माण। इसका कार्य क्या होता है? शुक्राणु निर्माण। और लड़कों में ये द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के विकास होने के कारण होते हैं। कौन? वृषण ग्रंथि जो होती है इससे निकलने वाला जो हार्मोन्स होता है टेस्टोस्टेरोन, और टेस्टोस्टेरोन जो होता है शुक्राणु का निर्माण करता है और यह लड़कों में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के विकास में महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। अब देखिए अंडाशय क्या होता है? अंडाशय जो होता है इसको बोलते हैं ओवरी। और यह क्या होता है? एक हार्मोन्स उत्सर्जित करता है या हार्मोन्स उत्सर्जित करता है। और हार्मोन्स कौन कौन से उत्सर्जित करता है? अंडाशय से दो हार्मोन्स निकलते हैं, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। देखिए एस्ट्रोजन क्या करते हैं? एस्ट्रोजन लड़कियों में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के विकास वाले हार्मोन्स होते हैं। यानी कि लड़कियों में लैंगिक लक्षण के यदि कोई विकास होते हैं तो वो किसके कारण होते हैं? एस्ट्रोजन के कारण होते हैं। और प्रोज प्रोजेस्ट्रॉन क्या होता है? प्रोजेस्ट्रॉन गर्भावस्था के हार्मोन्स कौन होते हैं? प्रोजेस्ट्रॉन होते हैं।
प्रोजेस्टेरोन कौन कौन हार्मोन्स होते हैं? गर्भावस्था के समय जो हार्मोन्स निकलता है वह क्या होता है? प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि ये जो हार्मोन्स वाला चैप्टर है आप लोगों को अच्छे से कवर हुआ होगा। तो इस वीडियो को कई बार आप देखिए और देख करके और इस वीडियो को कई बार आप दोहरा भी सकते हैं ताकि जो हार्मोन से संबंधित आप लोगों का दो नंबर तीन नंबर पूछा भी जाता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, चाहे आपको बोर्ड की परीक्षा में, तो वो भी आप लोगों का कवर हो सके। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर करें और आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो को ऑनलाइन ही देखें और इस वीडियो को यदि आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी हेल्पफुल हो सकें। क्योंकि ये मेरा हैंड रिटन नोट्स है और इस नोट्स से आप भी इसका यूज करके और नोट्स बना सकते हैं, पीडीएफ लिंक डाउनलोड कर सकते हैं। अन्यथा आप इसका वीडियो को स्किप करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्किप करके और आप नोट्स बनाते चलिए, साथ में पेन रखिए, बुक रखिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you, thank you so much.